Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए इंट्राडे में Bumper कमाई एक सरल Technique से, और यही Technique हम technical analysis के एक एक वीडियो में बताते हैं। मौका मत छोड़ो। technical analysis जब सीखने की बात आती है तो लोग लाखों रुपए खर्च कर देते हैं, लेकिन फिर भी नहीं सीख पाते। यहाँ पे हम आपको पूरा स्ट्रक्चर्ड डिटेल्ड में आपको चीजें बता रहे हैं, और वो भी बिल्कुल लेमैन वाली लैंग्वेज में। मान लो कि आपको कुछ आता ही नहीं, फिर भी आप यहाँ पे अपना आराम से एक सोच बना सकते हो, लेकिन प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी, इतनी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के कुछ नहीं है। Technique बहुत आसान है, अगर आप मेहनत करना चाहते हो तो आप पैसा आपके पास आएगा। अब उसका एग्जाम्पल भी मैं आपको दिखाता हूं, जरा देखिए। आज की डेट में भाई सारे के सारे शेयर ऐसे उड़े जबरदस्त तरीके से, मजेदार कमाई इंट्राडे में हुई, और इसीलिए जो हमारे साथ जुड़े हुए मेंबर्स हैं उन्होंने भी खूब पैसा कमाया होगा। देखिए ये मैं आपको दिखा रहा हूं, ये technical analysis की पूरी सीरीज है जिसमें आपको बताया गया है कि कैसे intraday trade लेना है, कैसे लॉन्ग टर्म, कैसे शॉर्ट टर्म। मुथूट फाइनेंस का एग्जांपल कल मैंने आपको दिया था और आज आपने देखा। वही नहीं, आज के जो स्टॉक्स हैं, आज की जो ट्रेड्स हैं, मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूं, इंपॉर्टेंट चीज, इसको देखिए डिटेल में। और अगर आप भी सीखना चाहते हो तो जल्दी से ज्वाइन बटन पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे फिफ्टी नाइन रुपीज का membership अमाउंट है और आपको लाखों रुपए खर्च कर देते हैं, हजारों रुपए खर्च कर देते हैं लोग technical analysis सीखने के लिए, लेकिन यहाँ पे आपको डिटेल में चीजें बताई जाती हैं। आज देखिए सुबह सुबह ऑलमोस्ट सवा ग्यारह बजे, जब दो घंटे हो गए थे मार्केट को, जो मैं ट्रेड कर रहा था, मैंने यही ट्रेड जो है अपने मेंबर्स के साथ भी शेयर करी कि इन स्टॉक्स में जो है रिलायंस इंडस्ट्रीज और Bharti Infratel, ITC, State Bank of India, Tata Power, Coal India, इसमें मजबूती दिख रही है। लेकिन ये टिप नहीं थी, यहाँ पे एग्जीक्यूशन का जो लर्निंग है ना, वो technical analysis में पूरा बता रखा है कि कैसे एग्जीक्यूट करना है इनको, कहां पे स्टॉप लॉस लगाना है, ताकि अगर कोई परफॉर्म नहीं करता तो एटलीस्ट आपका स्टॉप लॉस हिट होगा, आप स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ मनी जो है वही आपका जाएगा। ये नहीं कि आपका सारा पैसा गवा दोगे आप, बिल्कुल नहीं। यहाँ पे कभी भी हो, चाहे शॉर्ट टर्म हो चाहे लॉन्ग टर्म हो, कभी भी मैं तो क्लियरली साफ मना करता हूं कि बिना स्टॉप लॉस, बिना हेलमेट पहने मार्केट में जाना ही नहीं, रोड पे निकलना ही नहीं बिना हेलमेट पहने। ये देखिए आज की डेट में देखेंगे भाई, जो इस ये सुबह सवा ग्यारह बजे मैंने अपलोड करके सारे मेंबर्स को, जो एल टू में हमारे लेवल टू के मेंबर्स हैं उनके लिए मैं डाटा कभी-कभी शेयर करता हूं, तो वो शेयर किया जाएगा, क्योंकि अच्छी अपॉर्चुनिटी जब मैं ग्रैब कर रहा हूं तो मेंबर्स भी फायदा लेंगे, उन्होंने भी फायदा लिया। देखिए अब एक एक करके मैं आपको स्टॉक दिखाता हूं क्या अपॉर्चुनिटी थी, तो आप कहोगे वाह मजा आ गया। देखिए यहां से स्टार्ट करते हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज से। ध्यान देना रिलायंस इंडस्ट्रीज में, क्योंकि मैंने खुद ट्रेड लिया इसीलिए आपको भी दिखा रहा हूं, और आप भी सीखना चाहते हो तो जल्दी से ज्वाइन कीजिए। क्यों ये ट्रेड लिया गया, क्या ये Technique है, आवरली से चलते हैं क्योंकि intraday trade थी। आवरली पे बहुत जबरदस्त कैंडल, उसके बाद बनती है हॉल्ट कैंडल। इनको मैं कहता हूं लायंस अटैक, लेकिन इनको ट्रेड लेने की Technique पूरी डिटेल में, इनके पीछे की साइकोलॉजी पूरी डिटेल में मैंने ऑलरेडी पूरी सीरीज में कन्वर्ट, कवर कर रखी है। आप देखिए जरा, बहुत ही जबरदस्त। जब यहां पे एंट्री लेने गए तो एंट्री एग्जिट का जो क्राइटेरिया है वो तो आपका है यहाँ पे ये देखिए पहले आवर और एंट्री एग्जिट का क्राइटेरिया वो क्या है, पंद्रह मिनट पांच मिनट बेसिस पे। और यहाँ पे देखो जब एंट्री का मौका आया, ये आप देख सकते हो, ये पंद्रह आवरली के बाद हमारे पंद्रह मिनट, ये देखिए ये पूरा का पूरा करेक्शन चल रहा था, ये आपका एंट्री का मौका सोलह सौ छब्बीस, क्या एंट्री का मौका, सोलह सौ छब्बीस का एंट्री का मौका और रिटर्न इतना दमदार, भाई मजा ही मजा मैं कहूंगा, ऐसा रिटर्न आज की डेट में जबरदस्त बम्पर। अब देखिए इंट्राडे में क्या होता है, जैसे हम तो भाई बड़े बड़े वॉल्यूम को ट्रेड करते हैं, आप देखिए यहाँ पे सोलह सौ छब्बीस का stop loss, important point, stop loss, stop loss कैसे लगाना, कहां पे लगाया, मिनिमम थोड़ा डीप, ये देखिए सोलह सौ अठारह सत्रह के आसपास का स्टॉप लॉस और सोलह सौ छब्बीस की एंट्री और रिटर्न देखिए। ऑल्दो मैं तो जल्दी निकल गया था, मैं तो इसी कैंडल को देख के यहाँ पे सोलह चौवालीस सोलह पैंतालीस के पास ही निकल गया था, तो इसी में देखिए, लेकिन फिर भी इतना रिटर्न, क्योंकि ये जो कैंडल बनी थी ये थोड़ा सा डरावनी कैंडल बन गई थी, तो यहीं पे अपना माल बुक करके निकल गए थे। लेकिन आप देखिए क्या रिटर्न, जरा मेंबर्स को ऑलरेडी ये डिटेल पता थी, लेकिन सवा ग्यारह बजे यहाँ पे जब ये हम थे ऑलरेडी तभी ये डाटा शेयर किया गया था, उसके बाद ये मूव आया, जबरदस्त मूव, मजेदार मूव। यही नहीं, एक सक्सेसफुल मूव तो ये है, और डिटेल में आपको सीखना तो आप ज्वाइन कर सकते हो membership, लेकिन मैं आपको यहाँ पे रिव्यू जरूर कराऊंगा स्टॉक्स का। और देखते हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज के बाद कोल इंडिया को, कोल इंडिया को देखते हैं यहाँ पे क्या मूव बना आज की डेट में। ये देखिए आवरली, बस कुछ नहीं, आवरली चार्ट को देखा, पहली कैंडल बड़ी कैंडल, दूसरी कैंडल छोटी कैंडल, और सवा ग्यारह बजे जैसी डाटा शेयर किया गया था वो यही डाटा था कि भाई मौका आपके लिए बन रहा है, हो जाओ तैयार। और आप देख सकते हो यहाँ पे जैसी मौका बना और उसके बाद शेयर क्या जबरदस्त बम्पर गेन, उसके बाद बहुत ही बढ़िया। और ये देखिए एक सौ बत्तीस से सीधे एक सौ चालीस और कोल इंडिया जैसा शेयर बम्पर रिटर्न में कहूंगा। उसके अलावा बाकी के शेयर्स को देखते हैं, क्योंकि मैं खुद इनको एनालाइज कर रहा था तो मेंबर्स को भी यहाँ पे आज मैंने शेयर की डिटेल एल टू मेंबर्स को, जो लेवल टू के मेंबर्स हैं। अब मैं अगले स्टॉक को दिखाऊंगा यहाँ पे आपको। ये देखिए, ऐसा नहीं कि सारे स्टॉक्स ने यहाँ पे रिटर्न दिए, लेकिन यहाँ की मेजर, क्योंकि हमारी जो Technique है वो मेजर स्टॉक्स को यहाँ पे कवर कर रही थी, और लेकिन जहां पे रिटर्न नहीं मिलता तो वहां पे आपके लिए सेफ पोर्शन के लिए स्टॉप लॉस आपके लिए ऑलरेडी आपको सिखा रखा है ढंग से। ये देखिए State Bank of India, technique क्या, सरल technique, simple technique, halt candle, lions attack, तेजी तीन घंटे तक लायंस अटैक। और हमने कब शेयर कर दिया था डाटा, दो घंटे के बाद जो है सवा दस सवा ग्यारह बजे के आसपास डाटा पूरा शेयर था। हाँ भाई मौका बनेगा, थोड़ा देर आ रहा है मौका, और मौका आया थोड़ा लेट, सवा बारह के बाद मौका आया, लेकिन मौका आया इतना जबरदस्त मजेदार मौका मैं इसको कहूंगा आज तो बल्ले बल्ले। ये देखिए मौका बना, एंट्री करनी है आराम से धीरे से, और ये कैंडल थी एंट्री की 174 की, 174 की एंट्री की कैंडल, स्टॉप लॉस हमारे पास था 172 का, दो रुपए का स्टॉप लॉस। और गेन देखिए, ये मैं तो यहीं पे निकल गया था भाई बड़ी कैंडल देख के बाद, मैंने पूरा कवर नहीं करता भाई, जहां पे सिचुएशन पेन वाली दिखती है 178 के आसपास निकल लो भाई, कोई बना नहीं रहना मार्केट में, कोई वो नहीं है कि भाई इमोशनली अटैच्ड है भाई, तीन चार रुपए का प्रॉफिट ऐसे शेयर में बहुत है। अब अगले स्टॉक की तरफ चलते हैं, ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आप भी सीखें और आए।
अब बात करते हैं पावर ग्रिड की। पावर ग्रिड की बात करते हैं और उसके बाद देखिए बाकी भी मैं आपको डिटेल दिखाऊंगा। पावर ग्रिड को मैं आपको देखता हूँ क्या सिचुएशन यहाँ पे बनी और पावर ग्रिड में भी सेम तरीके की सिचुएशन थी, किस तरीके से इसने रिएक्ट किया उसको देखते हैं। सिचुएशन बात करेंगे आवरली कैंडल से। आवरली कैंडल आप देखिए, बड़ी कैंडल छोटी कैंडल, सवा ग्यारह बजे अठारह जून देखिए डाटा शेयर था और उसके बाद देखिए तेजी और उसके बाद फिर से दोबारा ये मौका मिला, बड़ी कैंडल छोटी कैंडल देखिए, मतलब जबरदस्त जंप भाई, ऐसा जंप किसको चाहिए, चाहिए, हर कोई चाहता है एंट्री करने के लिए। ये देखिए किस तरीके से सवा ग्यारह बजे कहां पे था, ये देखिए 162 से सीधे एक सौ पैंसठ तक भाई, भाई अल्टीमेट रिटर्न। अब देखिए, अब आप कहोगे यहाँ पे बहुत सारे लोग, मैं कहूंगा कि बहुत सारी जो है, अ, स्टॉक सक्सेसफुल थे, आज मार्केट भी अच्छा मूव कर रही थी। इवन अगर यही पैटर्न मैं देखूं, यही चीज मैं देखूं तो मुझे निफ्टी में भी ये चीज दिखाई दिया, इसीलिए कंफर्मेशन और अच्छा हो गया कि देखिए निफ्टी फिफ्टी का चार्ट आपको दिखा देता हूं, आप कहोगे वाह Bumper कमाई इंट्राडे में भाई। देखिए निफ्टी का आप आवरली चार्ट देखिए, सुबह सुबह जब ये चार्ट दिखा और ये पैटर्न मुझे दिखा जो मैं फेवरेट स्टेप कहता हूं, और दो दो बार ये दिखा उनका भाई आज तो निफ्टी भागने वाली है। पहले घंटे दो, दो घंटे के देखने के बाद ही लग गया था आज तो निफ्टी भागने वाली है, छप्पर फाड़ने वाली है। देखिए उसके बाद निफ्टी कहाँ गई, और आज की डेट में आवरली में बुलिश क्रॉस भी बन गया निफ्टी का ये। अब हम और स्टॉक की बात करते हैं देखिए, और जी में तो क्या है अपर सर्किट लग गया था। स्टेट बैंक आईटीसी की बात करते हैं, देखिए आईटीसी को देखते हैं यहाँ क्या सिचुएशन बनी थी, क्या यहाँ पे भी जो रिटर्न मिला था उसके बाद नीचे भी आया होगा। ये देखिए आईटीसी में भी सेम सिचुएशन थी, लेकिन ये ज्यादा ऊपर नहीं गया, बट अभी तैयार है, ये कल के लिए तैयार हो रहा है। बड़ी कैंडल, चार छोटी छोटी कैंडल कल के लिए तैयार हो रहा है, लेकिन ये 185 से लेके 187 तक ऑलमोस्ट दो से तीन रुपए का गेन इसने भी आपको करके दिया। कोई बहुत ही बढ़िया गेन है, कम नहीं है। अब देखिए किस तरीके से आपने देखे यहाँ पे। अब टाटा पावर की बात कर लेते हैं, यहाँ पे क्या हुआ, और टाटा पावर को अगर मैं देखूं यहाँ पे क्या हुआ तो सिचुएशन देखते हैं। टाटा पावर क्या यहाँ पे भी बढ़िया मौका था, ये देखिए टाटा पावर बड़ी कैंडल छोटी कैंडल और 42 पे एंट्री सीधे कहां तक गया 43.30, बहुत ही बढ़िया भाई। ये भी देखिए टाटा पावर। और इसके अलावा मैं देखता हूं यहाँ पे पावर ग्रिड हमने देख लिया, टाटा पावर हमने देख लिया, और बचा क्या हमारे पास देखिए एक मन्नापुरम फाइनेंस था, यहाँ पे तेजी ऑलरेडी आ गई थी। क्यों मैं इनको इसलिए आपको कवर कर रहा हूं ताकि आप यहाँ पे चीजें देखो और समझो, और तभी क्योंकि यहाँ पे अब मैं मन्नापुरम फाइनेंस को देख रहा हूं, यहाँ पे बड़ी कैंडल थी और उसके बाद ऐसा लग रहा था कि हाँ, लेकिन इस कैंडल ने पहले ही एंट्री के लिए, जैसे ये कैंडल बनी थी तो मतलब पहले इतनी बड़ी अपर शेडो बन के रिस्क था, तो इसलिए कौन ही एंट्री लिया, इसको सेफ साइड साइड रखो भाई, इसको कोई काम का नहीं है ये, क्योंकि इतनी बड़ी कैंडल बन गई लाल वाली, आवरली पे ही दिख गया, तो अगले आवर में कैसा कोई एंट्री ले सकता है। उसके अलावा मैं बात करूं अगर भारती इंफ्राटेल, मेंबर्स आप देख रहे हो, अगर ये मन्नापुरम कैंडल का अगर आपने सोची भी होगी एंट्री लेने की, किस हिसाब से सोची होगी, क्योंकि भाई बड़ा स्पाइक यहाँ पे है तो थोड़ा सा इसको ऐसी चीजों को अवॉइड करते हैं। अब चलते हैं अगले स्टॉक के ऊपर जो है हमारे पास पावर ग्रिड हमने मन्नापुरम कवर कर लिया। जी में जो है वो अपर सर्किट था, उसको साइड रख लीजिए। टाटा पावर, भारती इंफ्राटेल देखते हैं यहाँ पे क्या हुआ, क्या इसमें भी सिचुएशन नॉर्मल थी या फिर भारती इंफ्राटेल देखते हैं।
इसमें क्या सिचुएशन बनी देखिए, इसमें भी बड़ी कैंडल छोटी कैंडल थी, जरूर जंप हुआ और आप देखिए 214 के लेवल तक गया ये 211 के लेवल से। उसके बाद जैसी ये कैंडल बनी फिर तो भाई टाइम निकल लो। सिचुएशन देखिए क्या सिचुएशन बन गई है, लंबी upper shadow, price rejection clearly निकलने की बारी, सेफ रहो, कोई दिक्कत नहीं, पैसा गंवाना नहीं है, पैसा कमाना है। ये देखिए बिल्कुल सिचुएशन, सिचुएशन बढ़िया थी, लेकिन उसके बाद आपने देखा क्या हालत हुई, उसके बाद निकल लो। जिसने यहीं पे निकल लिया होगा इस कैंडल को देख के तो बढ़िया है, उसने अपने पैसे बचा ही लिए होंगे, यहाँ पे स्टॉप लॉस भी नहीं हिट होने दिया होगा। तो भारतीय इंफ्राटेल आपने देख लिया। तो ये मेजर स्टॉक्स जो मैंने आज कवर किए और खुद भी ट्रेड लिया, इन्हीं स्टॉक्स में ट्रेड लिए थे बहुत सारे, इसमें रिलायंस में ट्रेड लिया, कोल इंडिया में ट्रेड लिया, एसबीआई में थोड़ा सा ट्रेड लिया, तो बहुत सारी ट्रेडिंग यहाँ पे ली। और क्या कहते हैं मेंबर्स को भी ये शेयर किया था भाई आप भी इसमें से देखिए। लेकिन एग्जीक्यूशन, अब ये चीजें तो मिल जाती है, डाटा तो मैं आपको शेयर कर दूंगा, लेकिन एग्जीक्यूशन की बात आती है ना, उसके लिए आपको चाहिए होती है एनालिसिस। जैसे मैंने आपको बताया भाई आ, किस तरीके से मणप्पुरम में आपको रिजेक्शन दिख रही थी, आ, किस तरीके से आपको भारतीय इंफ्राटेल में क्लियर कट रिजेक्शन दिख रही थी, टाइम दे आपको निकलना होता है। तो ये चीज आपको कोई सिखाता नहीं है, ये चीज आपको कोई बताता नहीं है, सिखा देगा एक टाइम पे लर्निंग कि हाँ भाई ये रिजेक्शन है, बट आपको वहां पे रन टाइम पे जो एग्जीक्यूशन है ना वो आपको करनी होती है। इसीलिए मैं कहता हूँ आप अपनी सोच बनाओ, अपनी समझ बनाओ मार्केट के हिसाब से, तो वो इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए आपको अगर ये चीजें अच्छी लग रही हैं और समझ में आ रही है चीजें, तो भाई technical analysis अगर आप सीखना चाहते हो तो यहाँ पे कोई पाबंदी नहीं है, जल्दी से ज्वाइन कीजिए membership ज्वाइन बटन पर क्लिक करके, क्योंकि यहाँ पे आपको डिटेल में चीजें सिखा रखी है और आपकी एक सोच बनेगी और Bumper कमाई इंट्राडे हो या फिर देखिए इंट्राडे मैं Bumper कमाई नहीं कह सकता इंट्राडे को, इंट्राडे को ये मान के चलिए आपकी इनकम है, लेकिन जो वेल्थ जनरेशन होती है ना वो होती है इसी तरीके के सेटअप जब आपको वीकली और मंथली में आपको ट्रेड करने होते हैं और ऐसे ब्रेकआउट्स आपको मिलते हैं ना, तब होती है असली कमाई मंथली और वीकली में, वो है वेल्थ क्रिएटर। ये क्या है, खाली इनकम जनरेटर, वो वेल्थ जनरेटर। वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और आप भी सीखना चाहते हो तो जल्दी से ज्वाइन कीजिए, मौका मत छोड़िए। Thank you, thank you for watching the video.